लिर्ट पोईट्री के रिगार्डिंग हम लोग कितनी बाहर मतलब हम लोगों का डिसकेशन हो चुका होगा है ना यह सबसे पहले यह तो समझ यह क्या है लिरिक लिरिक का मतलब क्या होता कि कोई भी हैसा सॉंग जिसमें परसनल फीलिंस और जिसे किसी मुझिकल इंस्टूमेंन के साथ गया जा सके उस्हें हम लोग बोन पे को लिरिक पोईटरी अब पोयम एक्सप्रेसिंग दा सब्जेक्टिव सब्जेक्टिव मतलब पर्शन और पर्शनल एमोशन वही चीज है सच पोईटरी इस मेलेडिक सिंस इट वाज ओरीजिनली अकमपनीड बाई लायर अना अट टाइप आप पोयम दैट कैन वी संग इन अकमपनीमेंट आफ लायर जिसे हम लोग एक म्यूजिकल इंस्टुमेंट की कमपनी के साथ गा सके उसे हम लोग क्या बोलते हैं लिरिक पोईटरी बोलते हैं गाई जैसे आपने देखा लिरिकल बैलेड वैसे ही डाई अब अगर आप कहें कि क्या कोई भी पोयम लिरिक हो सकती है तो भाई जब साफ गया है कि पर्सणल फीलिंग है कि अरा यस पर्सव मजे सा गया उसको किसी two of that गा सकते हो तो इत मेंस को इभी पोयम हो सकते है जैसे क्याती यह पयर बाड़ देखते हैं कि यह लिरिक है यह पोयम यह कोई ऐगर लिखा हो तो ऐसा नहीं कर सकते आपकी यह बैलेट है तो यह लिरिक नहीं हो सकता है नहीं अगर वो उसका फॉर्म बैलेट हो सकता है लेकिन उसका पैटर्न लिरिकल हो सकता है ना बिल्कुल आप समझ रहे होंगे अच्छा समझ में नहीं आता क्या बच्चा पार्टी प्लीज सर मुझे भी सर्दी जुकाम हो गया है कोई बात नहीं है जिसको भी जुकाम हुआ हो गरम गरम पानी देजिए तो कोई बात नहीं अगर नहीं समझ में आ रहा है तो एक बार मुझे बताइए जरूर मैं आपका सॉलीशन लेता हूं on soihen the प्लीट एक बार लाइक और शेर कर दीजंगा बहुत सारे बच्चे गायब है है नहीं गायब रहने दीजिये क्या किया जा सकता है में जैसे यह बहुत सारे लिरिक हैं टॉमसग्रे ने लिखा विलियम कॉलिंप्स ने लिखा था का बहू सारे में एक्षिली यह जो टर्म है ना यह खास करके यह एक राइटिंग के साथ एसोसियेटेड होता है यह यह जो है एक टाइप की राइटिंग